नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आज हम जिस राज्य पे चर्चा करने वाले हैं उस राज्य का नाम है nagaland। जैसा कि आप जानते हैं ये भी राज्य एक सेवन सिस्टर्स ऑफ स्टेट से बिलोंग करता है और ये जो एक राज्य है ये लैंड लॉक्ड स्टेट है और इसकी कहाँ ये लोकेटेड है ये मैं आपको आगे दिखाकर चलूँगा। आज जो हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं वो होगा कि कितने इस राज्य में जिले हैं और कितने सीटों के बारे में है इस राज्य में हम जानकर चलेंगे, कौन-कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज हैं और क्या यहाँ पर जो सीटों का आंकड़ा है वो किस तरीके से है वो आज हम जानकर चलेंगे और इस समय किसकी सरकार है ये भी आज हम इस वीडियो में जानकर चलेंगे। तो चलिए, आपने ये मैप तो देख ही लिया कि इस तरीके से हमारे इस राज्य को 16 जिलों में बांट रखा है, 16 डिस्ट्रिक्ट हैं इसकी, इस राज्य की। जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक इधर यहाँ पर लोकेटेड है हमारा nagaland। और अगर हम यहाँ पर बात करें चीफ मिनिस्टर की, मुख्यमंत्री की, तो neiphiu rio ndpp से यहाँ पर हमारे मुख्यमंत्री हैं। ndpp मतलब नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी। और अगर हम vidhan sabha की सीटों की बात करें तो 60 सीटें यहाँ पर हैं, राज्यसभा में भी एक सीट है और लोकसभा में भी यहाँ पर एक सीट हमारी च-, निकलकर चलती है। अब अगर हम बात करें तो ndpp एक पार्टी हो गई। अगर हम देखें तो ndpp से neiphiu rio हो गए जिसको एनडीए का समर्थन है, और यहाँ पर जो bjp का है और सीटों का आंकड़ा अगर हम बात करें तो 2018 में फरवरी के मंथ में 27 फरवरी 2018 को यहाँ पर इलेक्शन हो गए थे। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि 60 सीटों में से यहाँ पर 30 का आंकड़ा हमारा यहाँ पर पास होता हुआ दिख रहा है। तो अब मैं आपको दिखाता हूं कि किस तरीके से 2018 में आंकड़ा यहाँ पर दिखाई चलता है। यहाँ पर 60 सीटें थीं जिसमें से एक सीट पर जो neiphiu rio हैं ये इलेक्ट हुए थे अनअपोज्डली, ठीक है, मतलब इसका कोई भी इनके विरुद्ध में कोई कैंडिडेट नहीं था। बात कर लेते हैं बाकी 59 सीट्स जो थी उसमें से एनडीए को अगर हम देखें तो समर्थन में 30 सीटें हमारे पास मिलकर चली थी। तो अगर देखा जाए तो 31 सीटों के साथ एनडीए ने अपनी सरकार बनाई और उन्होंने अपना मुख्यमंत्री neiphiu rio जी को घोषित कर दिया। जैसा कि आप देख सकते हैं ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज है। और अगर मैं आपसे आंकड़ों में बात करूं कि 2018 से पहले क्या आंकड़ा था तो 2013 का आंकड़ा कहता था कि जो 38 सीटों के साथ npf Naga people front सबसे आगे थी और उसकी सीट घटकर 26 ही रह गई। तो जैसा कि आप इसमें देख रहे होंगे, और ये हैं हमारे neiphiu rio जी जो कि इस राज्य के इस समय के मुख्यमंत्री हैं।
तो इसी तरीके से ये ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं रहा है और इस तरीके से हमने पूरे राज्य की एनालिसिस कर ली, क्योंकि इस साल 2013 में नौ राज्यों में चुनाव होने वाले हैं तो कहीं ना कहीं हमारे को उन राज्यों के बारे में पता होना चाहिए। और मैं आपको इन पर्सन के भी बारे में बता देता हूँ, ये एक काफ़ी अच्छी कॉमेडी वगैरह करते हैं, आपने भी तेमजेन इमा अलोंग का नाम सुना होगा, नहीं तो आप एक बार गूगल कर लीजिएगा, इनके बारे में आपको जानने को मिल जाएगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा और हमारे साथ इस चैनल पर बने रहिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।